वहीं भागलपूर में जिला अधिकारी ने जिला के विभिन विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की समिक्षा भौन में आयोजित बैठक में जिला अधिकारी ने ग्राम परिवहन योजना के तहत होने वाली खरीदारी को लेकर अधिकारियों से चर्चा की इसके अलावा उन्होंने जल जीवन हरियाली मिशन को लेकर किये जा रहे सौंदरी करण के काम में तीजी लाने का आदेश दिया और साथ ही कई अन्यमुद्दों पर पदाधिकारियों के बीच विचार विमर्ष किये बैठक में एडियम, अंचल अधिकारी और बैंक अधिकारी शामिल हुए विभाग के अधिकारियों संग बैठक की गई है आपको बता दें कि भागलपूर डियम ने अलग-अलग विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की सौंधर्य करण के काम में तेजी लाने का आदेश दिया गया और बैठक में आपको बता दें कि एडियम, अंचला अधिकारी और बैंक अधिकारी भी मौझूद रहें तो इस बैठक में सौंधरी करण के काम में तेजी लाने का आदेश दिया गया आप तस्वीरों में देख सकते हैं यह तस्वीर भागलपूर की है जहां अलग-अलग विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की गई है और इसी खबर पर अधिक जनकारी के लिए राजियू पांडे बेरो चीफ हमारे साथ फ़न लाइन पे मौजूद है राजियू भागलपूर डियम ने अलग-अलग विभागों के साथ अधिकारियों के साथ बैठक की है बैठक में क्या कुछ कहा गया भागलपूर जिलादिकारी कल बैठक की और बैठक में उन्होंने असपष्ट निर्देश दिया बैंकों सही सभी विभागों को कि जो भी काम हुआ है उसे अभिलंब पूरा कर लें परिवहन विभाग जो परिवहन लौन दिया जाना है अभी मुख्यमंतरी परिवहन लौन योजना के तहट लोगों को उसके लिए बैंक द्वारा कोई कार्ज नहीं किया गया इस पर जिलादिकारी ने फटकार भी लगाई और कहा इस योजना को अभिलंब पूरा किया जाए जिससे कि लोग इसमें खामखा लेक नहीं हो किसी विकार्ज को आगे बढ़ाने जी और सौंधरी करण के काम में भी तेजी लाने का आदेश दिया गया है कि वो बिचला डाल कर इस मता सिपालन के काज को आगे बढ़ा सके जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए तो सौंधरी करण के काम में तेजी लाने का आदेश दिया गया भागलपूर डियम ने अलग-अलग विभाग के अधिकारियों के संग बैठक की है और संदर्य करण में तेजी लाने का आदेश दिया गया